फ्रेंड्स, आप सभी का एक नए वीडियो में फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं घंटा को minute second में बदलना, यानी कि जो हमारे पास घड़ी होती है हमारे घर में या फिर हमारे हाथ के कलाई में जो घड़ी होती है, उसमें क्या होता है कि एक दो तीन चार पाँच छः घंटा सारे बजता है, जिसको हम minute और second में बदलना सीखने वाले हैं। जैसे कि एक घंटा में कितना minute होता है, कितना second होता है, इसको हम कैसे बताएंगे, या फिर दो घंटे में कितना minute और second होता है, या फिर पाँच घंटे में, या फिर छः घंटा या बारह घंटा में कितना minute second होता है, इसको हम कैसे चेंज करते हैं, कैसे निकालते हैं, इसको हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहे। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसको देखो, हमें बताने के लिए कि एक घंटा में कितना minute second होता है, इसको बताने के लिए हमें पहले जानना होगा कि एक घंटा में कितना minute और कितना second होता है एक minute में, तब जाकर हम बता पाएंगे कि एक घंटा में कितना second, कितना second minute होती है। तो उसके बाद अगला हम दो घंटा, छः घंटा, बारह घंटा भी निकाल देंगे। तो एक घंटा में कितना minute होता है ये तो सबको नॉर्मली बता पता ही होता है, कितना होता है, साठ minute होता है। एक minute कितना second होता है, साठ second होता है, इस ये भी सबको पता है। लेकिन अगर आप मैं पूछ दूं कि एक घंटा में कितना second होगा तो हम कैसे बताएंगे, कैसे पता करेंगे, तो इसको हम निकालेंगे। तो एक घंटा में कितना minute होता है, साठ minute, यहाँ लिख देते हैं साठ minute. अब इसको हमें second में चेंज करना है, एक घंटा को हमें second में चेंज करना है, कितने second होंगे एक घंटा में। तो देखो एक घंटा में साठ minute, तो साठ लिखेंगे। देखो साठ minute, इसको हम गुणे एक minute लिख सकते हैं, क्योंकि अगर साठ का एक में गुणा करेंगे तो साठ ही आएगा और minute का minute रहेगा, समझ गए। ऐसे सिर्फ गुणा लगा के एक कर देंगे तो ये साठ, अब ये साठ हो गया, गुणा एक minute का, एक minute में कितना second होता है, एक minute में साठ second होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे साठ second. ये हो गया हमारा साठ second. अब हम इसको क्या करना है, साठ का गुणे साठ में करना है, साठ का गुणा साठ में करना है, साठ का गुणा साठ में कीजिए, जीरो जीरो में होगा, जीरो का छः में होगा तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो की किसी भी संख्या में गुणा होती है तो उस संख्या को जीरो बना देता है। छः गुणा जीरो में जीरो हो जाएगा, छः गुणा छः में छः छः का छत्तीस, इसको आपस में जोड़ दीजिए, जीरो जीरो छः तीन, कितना है छत्तीस सौ, कितना हो गया छत्तीस सौ second. तो देखिए आपका एक घंटा second में चेंज हो गया। एक घंटा में कितना होता है, छत्तीस सौ second होता है। अब हम चेंज करते हैं छः घंटे को, कितना, छः घंटे को second में।
छः घंटा को हमें क्या करना है, इसको हमें चेंज करना है मिनट में और सेकंड में, ठीक है। तो पहले हम छः घंटा को मिनट में चेंज करते हैं। तो छः घंटा को मिनट में चेंज करने के लिए हमें लिखना होगा, छः आगे लिखेंगे ये छः घंटा वाला, फिर छः गुणे एक, इसको हम एक घंटा लिख सकते हैं अलग से गुणा लगाए, क्योंकि अगर छः गुणा एक में करेंगे तो छः ही आएगा, तो छः घंटा पूरा हो ही जाएगा, इसलिए हम गुणा लगा के एक घंटा लिख सकते हैं। तो छः गुणे एक घंटा में कितना मिनट होता है, एक घंटा में साठ मिनट होता है। तो देखो ये साठ मिनट, इसको हम देखो छः घंटा को मिनट में आगे चेंज करें फिर सेकंड में करेंगे। अब देखो छः गुणे साठ है, अब इसको आपस में गुणा कर दीजिए, यहाँ करते हैं साठ गुणे छः, छः की जीरो जीरो, छः छः का छत्तीस, कितना है तीन सौ साठ, तो लिख दीजिए तीन सौ साठ मिनट। अभी हो गया छः घंटा को हमने तीन सौ साठ मिनट में चेंज कर दिया, यानी कि छः घंटा में तीन सौ साठ मिनट होता है। अब इसको हमें सेकंड में बताना है, तो कितना होगा, तो तीन सौ साठ गुणे इसको हम एक मिनट लिख देंगे तो कोई प्रॉब्लम तो होगी नहीं, क्योंकि अगर तीन सौ साठ के एक में गुणा करेंगे तो सेम ही आ जाएगी। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अब तीन सौ साठ अलग रख दीजिए गुणा एक मिनट में हमें अब इसको सेकंड में चेंज करना है, तो एक मिनट में कितना सेकंड होता है, साठ सेकंड होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे साठ सेकंड, और इसके आपस में गुणा कर दीजिए, तीन सौ साठ में साठ का गुणा कर देना है, तीन सौ साठ में साठ का गुणा कीजिए, जीरो गुणा जीरो में जीरो, जीरो के छः में जीरो, जीरो के तीन में जीरो, छः गुणा जीरो में जीरो, छः छः के छत्तीस के छः, हासिल लगा तीन, छः तीन अट्ठारह, तीन इक्कीस, जीरो जीरो, इसको जोड़ दीजिए, छः एक दो, कितना हो गया इक्कीस हज़ार छः सौ सेकेंड। तो आपने देखा कि छः घंटे में कितना सेकेंड होता है, तीन सौ साठ मिनट होता है और इक्कीस इक्कीस हज़ार छः सौ सेकेंड होता है। तो इस तरीके से घंटे को मिनट सेकेंड में चेंज करते हैं। आप देखो छः घंटा हो गया, आप यहाँ पर बारह घंटा भी हो सकता है, अट्ठारह घंटा भी हो सकता है, एक दिन हो सक हो सकता है, क्योंकि एक दिन में कितना होता है चौबीस घंटा होता है। तो चौबीस को हम घंटा को पहले मिनट में चेंज करेंगे, फिर सेकंड में चेंज कर देंगे। तो इस तरीके से घंटा को मिनट में चेंज किया जाता है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।